वीडियो लाइक जरूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को जरूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज ये वाला free telegram चैनल जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिए।
study for civil services के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। भारतीय राज्य व्यवस्था की हमारी श्रृंखला आरंभ हुई थी और उसमें हमने कुछ लेक्चर कंप्लीट किए थे। ये उसी कड़ी में अगला क्रम है, मतलब कुछ आगे के लेक्चर हम देखेंगे। और कुछ लोग ये संशय में रहते हैं कि सिलेबस पूरा किया जाएगा या नहीं, तो सिलेबस अवश्य ही पूरा होगा। परीक्षा से ठीक पहले और काफ़ी पहले, मतलब इतना समय आपको दिया, दिया जाएगा कि आप रिवीजन भी कर सकें, इसे कंप्लीट किया जाएगा। न सिर्फ POLITY यानी राज्य व्यवस्था, बल्कि जितने भी जीएस के सब्जेक्ट चल रहे हैं और उनकी ऐसी ही श्रृंखलाएं चल रही हैं, वो सभी पूरे होंगे। ये हमारा वादा है। लेकिन अब आपको इसमें करना क्या है कि इस free initiative का पूरा लाभ लीजिए, जितना हो सके उतनी बार इस वीडियो को देखिए, इसे रिवीजन करिए, नोट्स बनाइए, दूसरों को भी दिखाइए, शेयर करिए। तो चलते हैं और शुरू करते हैं आगे। जो पिछले लेक्चर थे उसमें हमने यहाँ तक अपनी बात को पूरा किया था कि नागरिकों को कुछ संविधान के द्वारा दिए हुए मूल अधिकार मौजूद हैं और इन मूल अधिकारों का अगर कोई हनन करता है तो नागरिक जो है वो अपनी अपील लेके कोर्ट में जा सकते हैं, ये वाद योग्य होते हैं। तो ये सारा मामला है। अब यहाँ से हम आगे की चीज़ को देखते हैं। ये हमने तालिकाबद्ध तरीके से जानकारी प्राप्त की थी। अब यहाँ से जो पॉइंट है उन्हें देखने, देखने का नंबर आ गया। तो यहाँ से देखिए अनुच्छेद 20 और 21, ठीक है, अनुच्छेद 20 और 21, इनके द्वारा गारंटीकृत अधिकारों को छोड़कर, मतलब इनमें जिन अधिकारों की गारंटी दी गई है उनको अगर हम छोड़ देते हैं तो बाकी जितने हैं वो राष्ट्रीय आपातकाल के संचालन के दौरान निलंबित किए जा सकते हैं। निलंबित कर दिए जाएँगे ऐसा नहीं कहा गया है, किए जा सकते हैं। लेकिन ये दोनों जो मौलिक अधिकार हैं ये तब भी जीवित रहते हैं। अनुच्छेद 19 क्या है? तो अनुच्छेद 19 जो है वो आपकी अभिव्यक्ति की आज़ादी है, ठीक है, बोलने की आज़ादी, मतलब बोलना ही सिर्फ उसमें नहीं होता है, अभिव्यक्ति जिन माध्यमों से हो सकती है वो सभी। तो अनुच्छेद 19 के द्वारा गारंटीकृत छह अधिकारों को केवल तभी निलंबित किया जा सकता है जब युद्ध या बाहरी आक्रमण के आधार पर आपातकाल घोषित किया गया हो। युद्ध की स्थितियां बन रही हैं या बाहर से हमला हुआ है तो यहाँ जो सूचनाएँ हैं वो भी घातक हो सकती हैं। सूचनाओं में मिलावट ज़्यादा होती है और ये एक तरह से उन्माद बढ़ाने का काम करती हैं। तो कुल मिलाकर अनुच्छेद 19 में जो गारंटीकृत छह अधिकार हैं उनका निलंबन किया जा सकता है। अब यहाँ आप देखिए, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 19 क्लॉज 1 या 19 एक को आप कह सकते हैं, इसके तहत सूचना का अधिकार एक मौलिक अधिकार है, ठीक है, आप किसी भी संस्थान से, किसी भी व्यक्ति से सूचना प्राप्त करने के हकदार हैं। और 1900, यहाँ देखिए आप समय 1976, ठीक है, ये जो समय आप देख रहे हैं 1976 में राजनारायण बनाम उत्तर प्रदेश राज्य मामले में ये वाद जो है ना इसको याद रखिएगा, राजनारायण बनाम उत्तर प्रदेश राज्य, इस मामले में सुप्रीम कोर्ट ने यह फैसला दिया था कि सूचना के अधिकार को अनुच्छेद 19 के तहत मौलिक अधिकार माना जाएगा। और मौलिक अधिकार है तो ये बाध्य कर देगा मशीनरी को, सरकार को, कि वो इसका उत्तर दे। हालाँकि ऐसा दिखता नहीं है, जितनी तत्परता से इसको लाया गया था आज के समय में ये बहुत ज़्यादा प्रासंगिक नहीं रह गया है, क्योंकि इसमें नागरिकों की उतनी अच्छी सुनवाई नहीं हो पा रही है। आज का समय जो है उसमें सच यही है। इसके अलावा मतदान का अधिकार कभी कभी पूछा जाता है कि बताइए इसमें से कौन कौन सा आपका संवैधानिक अधिकार है और कौन कौन सा मौलिक अधिकार है। मतलब संविधान में उल्लिखित अगर कोई अधिकार है तो वो संवैधानिक अधिकार होगा, जैसे संपत्ति का अधिकार है ना। तो वो चीज़ अब यहाँ आपको अंतर मालूम होना चाहिए। मौलिक अधिकारों में जितने आते हैं उनको आपको अलग रखना होगा, बाकी जितने हैं संविधान में उल्लिखित वो आपके संवैधानिक अधिकार। तो मतदान का जो अधिकार है वो मौलिक अधिकार नहीं है, इसको आप अभिव्यक्ति की आज़ादी में नहीं जोड़ सकते, ठीक है। मतदान का अधिकार जो है वो संवैधानिक अधिकार है। और अनुच्छेद 19 क्लॉज एक सब क्लॉज ए के तहत जो प्रेस की आज़ादी है उसका वर्णन है। ये सारी बातें। अब यहाँ कुछ संविधान संशोधनों की चर्चा है, जैसे कि संविधान में जो छियालीसवां संशोधन किया गया था, फोर्टी सिक्स नंबर का जो अमेंडमेंट किया जाता है, ये समय था सन 2002 का, और इसके द्वारा भारत के संविधान में अंतःस्थापित अनुच्छेद 21 क, ठीक है, मतलब इस संशोधन के द्वारा कोई भी महत्वपूर्ण चीज़ अगर बदलनी होती है संविधान में या कुछ नया जोड़ना होता है तो उसके लिए संशोधन अनिवार्य हो जाता है। तो ये संशोधन किया गया था सन 2002 में, और अंतःस्थापित अनुच्छेद है 21 क, ठीक है, 21 ए भी आप कह सकते हैं। और ऐसे ढंग से जैसा कि राज्य कानून का निर्धारित निर्धारण करता है, मौलिक अधिकार के रूप में 6 से 14 वर्ष की आयु के समूह के सभी बच्चों को मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान, मतलब ये उन बच्चों का मौलिक अधिकार है, ठीक। निःशुल्क और अनिवार्य बाल शिक्षा यानी आरटीई अधिनियम 2009, इसमें बच्चों का अधिकार जो कि अनुच्छेद 21 क के तहत परिणामी विधान का प्रतिनिधित्व करता है, इसका मतलब क्या है? तो मतलब यह है कि औपचारिक स्कूल जो कि कतिपय अनिवार्य मानदंडों और मानकों को पूरा करता है, उसमें संतोषजनक और एक समान गुणवत्ता, बराबरी, एक समान गुणवत्ता वाली पूर्णकालिक प्राथमिक शिक्षा के लिए प्रत्येक बच्चे को वहाँ पढ़ने का हक है, कोई उन्हें रोक नहीं सकता। यहाँ तक कि अगर माता पिता भी उसमें बाधा डालते हैं तो वो भी सजा के हकदार बनते हैं। अनुच्छेद 21 क और आरटीई अधिनियम 1 अप्रैल 2010 को लागू हुआ था। तो ये सारा मामला है, इसको आपको पता होना चाहिए। अब यहाँ अनुच्छेद 13 की चर्चा क्यों की जा रही है? तो उसमें ये घोषणा की गई है कि मौलिक अधिकारों से असंगत या उनका अल्पीकरण करने वाली विधियाँ शून्य होंगी। अब इसका क्या मतलब है? इसका ये मतलब है कि स्पष्ट रूप से न्यायिक समीक्षा के सिद्धांत का प्रावधान यहाँ पर दिखाई दे रहा है, और यह शक्ति सर्वोच्च न्यायालय को अनुच्छेद 32 और जितने भी हाई कोर्ट है राज्य के यानी उच्च न्यायालय, उनको 226वें अनुच्छेद के द्वारा प्राप्त है। ये जो रिट जारी करने की शक्ति होती है ना, न्यायिक समीक्षा का सिद्धांत यहाँ लागू होता है, तो इसके लिए पावर सुप्रीम कोर्ट के पास आर्टिकल नंबर 32 से है, जिसे कि संवैधानिक उपचारों का अधिकार कहा जाता है, और उच्च न्यायालयों के पास जो शक्ति है वो 226वें अनुच्छेद से प्रेरित है।
और किसी भी कानून को असंवैधानिक घोषित करने का ये पावर होता है कोर्ट के पास। अब मूल रूप से अनुच्छेद 19 में सात अधिकार थे, ठीक है, सात अधिकार इसके पास थे, लेकिन संपत्ति का अधिग्रहण वाला जो मामला था, सिर्फ अधिग्रहण उसमें नहीं था, उसमें धारण करने की जो बात है, टर्म एंड कंडीशन है वो सब, और निपटान का जो अधिकार था, इसको वहाँ से हटा दिया गया। ये अभी भी वैधानिक अधिकार है, संविधान में वर्णित तो है ही है, लेकिन वहाँ मूल अधिकारों की श्रृंखला में से इसको निकाल लिया गया और चौवालीसवां संशोधन इसके लिए किया गया था, जो कि 1978 में होता है। अब मौलिक अधिकारों के कार्यान्वयन का दायरा अनुच्छेद 31 ए, जिसमें कि संपत्ति आदि के अधिग्रहण इत्यादि को प्रदान करने वाले कानूनों की बचत की जाएगी, 31 बी और 31 सी इनके द्वारा सीमित। ठीक है, तो 31 ए, बी और सी को आप याद रखिएगा, यहाँ पे कहा गया। आगे का मामला क्या है? तो जब किसी नागरिक के मौलिक अधिकारों का उल्लंघन होता है, यहाँ तक तो हमने मौलिक अधिकार कौन-कौन से हैं, कहाँ पर कौन सा लिखा हुआ है, किस चीज़ का वर्णन कौन से अनुच्छेद में है, ये सब देखा। लेकिन अब असली मामला आता है जहाँ थोड़ा सा बौद्धिक स्तर आपका चेक होता है, मतलब ऐसे प्रश्न लॉजिक वाले होते हैं। तो जब किसी नागरिक के मौलिक अधिकारों का उल्लंघन होता है, ठीक बात है कि हमें संविधान ने अधिकार दिए हैं, लेकिन ये जो दुनिया है ना, और ख़ास तौर पे जो राजतंत्र हमारे यहाँ विकसित हो रहा है, ठीक, राज, देखिए आज़ादी के बाद जो राजनीति है वो धीरे धीरे राजतंत्र की ओर प्रेरित हो रही है, मतलब इसमें जो मनमानी वाला रवैया है वो हमेशा दिखता है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि कौन सी पार्टी है, ठीक है, सत्ताधारी दल जो भी बनता है ना वो भूल जाता है कुछ समय बाद। तो जनता का शोषण इस परिस्थिति में होता है और उनका उसमें चार चाँद लगाने का काम प्रशासनिक मशीनरी करती है। इसमें भ्रष्टाचार इतनी गहराई से व्याप्त है, कोई स्वीकार करे या ना करे, लेकिन जनता के हित के लिए जितना धनराशि या जितना प्रयास होना चाहिए वो जनता तक पहुंच ही नहीं पाता। तो प्रतिनिधि चुनते हैं हम ही लोग, ठीक है, और हमारे ही जो टैक्स का पैसा होता है उससे देश चलता है, लेकिन सबसे बदहाल स्थिति जनता की है और हमेशा रही है। ये वो लोकतंत्र नहीं है जो आज़ादी के बाद अपेक्षा की गई थी। तो कुल मिलाकर कहने का मतलब ये है कि मौलिक अधिकारों का उल्लंघन ऐसी स्थिति में स्वाभाविक है, क्योंकि कोई भी सरकार जो है वो नागरिकों को छुट्टा नहीं छोड़ना चाहेगी, वो उस पर अंकुश लगाना चाहेगी ताकि ये मेरा विरोध न कर पाए। ये हर गवर्नमेंट की अपनी मंशा होती है। तो यहाँ भी बात है। तो इसलिए अब ऐसी बात है कि मौलिक अधिकारों का अगर उल्लंघन किसी प्रशासनिक तंत्र के द्वारा या राजनीतिक तंत्र के द्वारा कैसे भी किया जा रहा है, तो पीड़ित पक्ष के पास सीधे सीधे उच्च न्यायालय या सर्वोच्च न्यायालय जाने का विकल्प होता है। आप हाई कोर्ट में जाइए, हाई कोर्ट अगर सरकार का गुलाम बन चुका है तो आप सुप्रीम कोर्ट में जाइए, सुनवाई होगी, ये संविधान कहता है, ठीक है। और अनुच्छेद 32 के द्वारा गारंटीकृत अधिकार, अर्थात जहां मौलिक अधिकार का उल्लंघन होता है वहां उच्चतम न्यायालय को स्थानांतरित करने का अधिकार ये वहां पर मौजूद है और अपने आप में एक मौलिक अधिकार है, ठीक है। ये जो है ना, ये अपने आप में एक मौलिक अधिकार है। कुल मिलाकर अनुच्छेद 32 के तहत वैकल्पिक उपाय की उपलब्धता राहत के लिए कोई बाधा नहीं है।
ठीक है, राहत के लिए कोई ऐसा अवरोध नहीं है। हालाँकि सुप्रीम कोर्ट के द्वारा कई बार ऐसे फैसले सुनाए जाते हैं और बहुत बार ऐसा आपने देखा होगा कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो अपने ही निर्णयों में लगातार संशोधन करता है। तो ये अधिकार उसके पास है और वो कभी भी जनहित से परे नहीं जाता। तो ये हमने देखा। अब सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाया कि अनुच्छेद 226 के तहत, ठीक है, आर्टिकल नंबर 226 यानी 226 की बात हो रही है। ये जो छोटे-छोटे अनुच्छेदों का वर्णन यहाँ किया गया है ना, इनको आप अनिवार्य रूप से याद रखिएगा, इनके अंदर कौन सी सामग्री है, क्योंकि संविधान के टोटल आप जो 400 से ऊपर इस समय आर्टिकल हैं उन सबको याद नहीं रख सकते। ये ईमानदारी की बात है। कोई कितना भी बड़ा अपना चार्ट पेपर लगाकर दीवार पर रोज आर्टिकल गिनता हो, लेकिन परीक्षा में वो सारे आपको याद आ जाएंगे। अगर कोई आपसे कह दे कि पहले अनुच्छेद से लेकर चार सौवें तक लिख डालिए, तो हो सकता है कि आप लिख दें, लेकिन परीक्षा का जो दबाव होता है वहाँ आप कर पाएंगे? नहीं संभव है। तो इसलिए थोड़ा बुद्धिमानी से काम लेना है। स्मार्ट वर्क करने का मतलब यही होता है, आपको पता होना चाहिए कौन से आर्टिकल ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मतलब कहाँ कहाँ से पूछा जा सकता है। ये नहीं कि आंख मूंद के पहले से लेकर हम जितने हैं सब रट डालें। तो यहाँ 226वां जो अनुच्छेद है इसके तहत उच्च न्यायालय के माध्यम से राहत उपलब्ध है, ठीक है। 226वें के द्वारा उच्च न्यायालय के माध्यम से राहत का प्रावधान है, यहाँ हाई कोर्ट की बात है। और पीड़ित पक्ष जो है उसको सबसे पहले उच्च न्यायालय ही जाना चाहिए। सबसे पहले हम अपने नज़दीकी स्तर पर प्रयास करते हैं, तो पहले हाई कोर्ट में गए, अब हाई कोर्ट से नहीं सुनवाई हो पा रही है, मामला नहीं क्लियर हो पा रहा है, तो हम सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे, वहाँ सुनवाई अवश्य ही होगी। इसके बाद अनुच्छेद 33, अनुच्छेद 33 के तहत भारत की संसद के पास, ध्यान से देखिएगा आप संसद यहाँ क्या कर सकती है, तो आर्टिकल नंबर 33 यानी 33 के तहत भारत की संसद के पास सशस्त्र बलों और अर्ध सैन्य सदस्यों के मौलिक अधिकारों को समाप्त करने या प्रतिबंधित करने की शक्ति है। मतलब ये है ना कि जो सशस्त्र बल और अर्ध सैन्य सदस्य हैं उनके पास जो अधिकार हैं, मतलब मौलिक अधिकार हैं, उनको संसद समाप्त कर सकती है, लेकिन कुछ विशेष परिस्थितियों में। संविधान ने अनुच्छेद 33 पर केवल भारत की संसद को कानून बनाने की शक्ति दी है, इसमें राज्य कुछ नहीं कर सकते, इसमें पूरा एकाधिकार जो है वो संसद, संसद के पास होता है। ये एक मामला है। और ये कब किया जाएगा, तो जैसे कोई भी सशस्त्र बल है यानी उसके पास हथियार हैं, सरकार ने ही या जो संविधान है उसी ने उन्हें हथियार दिए हैं सुरक्षा के लिए, लेकिन ऐसा महसूस होता है कि वो देश की रक्षा के लिए या देश की जो सामाजिक स्थिति है उसके लिए खतरा बन रहे हैं या कहीं से संविधान के उल्लंघन की स्थितियां विशेष तौर पे बनती हैं, जनता के हित को बाधित किया जाता है, तो उस परिस्थिति में इसे छीना जा सकता है। अब मूल अधिकारों को प्रतिबंधित किया जा सकता है, ठीक है। मूल अधिकार जो है वो ऐसा नहीं है कि बेलगाम है, इन पर भी अंकुश है। संविधान में बहुत अच्छी व्यवस्था की गई है। आज के समय में बहुत सारे लोग संविधान को कोसते हैं कि इसमें इस तरह के ऐब हैं कि लोग इसके कानूनी पेचों में उलझ कर रह जाते हैं, लेकिन इतने सारे वकीलों ने और बुद्धिजीवियों ने इसे मिलकर बनाया है ना कि इसमें गलतियां हो ही नहीं सकती हैं। उनकी जो सोच है वो बहुत दूरगामी थी।
वो भविष्य दृष्टा थे, भविष्य देख रहे थे कि बाद में क्या हाल होगा, तो उन्होंने वैसे वैसे प्रावधान इसमें करके रखे हुए हैं। इतना ज़्यादा हमने दूसरे देशों के संविधानों से सीखा है, जगह जगह से कुछ न कुछ लिया है और सीखने की बात है कि इसमें त्रुटियों की गुंजाइश बहुत कम है और जहाँ त्रुटियाँ होती हैं वहाँ संशोधन की आवश्यकता हो जाती है, तो संशोधन हम कर लेते हैं। तो कुल मिलाकर संविधान एक तरह से परफेक्ट है, परफेक्ट कुछ भी नहीं होता लेकिन माना जा सकता है। अब यहाँ आप देखें कि मूल अधिकार जो है इनको प्रतिबंधित किया जा सकता है, अगर बेलगाम होते तो फिर ये भी एक गड़बड़ बात है, है ना, तो प्रतिबंधित कैसे हो सकता है? और जबकि किसी क्षेत्र में मार्शल लॉ लागू है, मार्शल लॉ अगर लागू होता है तो इनका प्रतिबंधन हो सकता है। और मार्शल लॉ का मतलब क्या होता है कि आदेश को बहाल करने के लिए असामान्य परिस्थितियों में लगाया गया सैन्य शासन। जब ये आवश्यक हो जाता है कि कोई आदेश, कोई जो जनादेश है उसको जारी किया जाए और जनता उसको माने, क्योंकि वो उसके भी हित में है, देश के हित में है, तो ऐसी परिस्थिति में उसको जारी किया गया। अब इसको बहाल करने के लिए अगर मौलिक अधिकारों को, मौलिक अधिकारों का दमन भी करना पड़ रहा है तो चलेगा। अनुच्छेद 34 इसकी बात करता है, राष्ट्रीय आपातकाल लागू करने की जो विधियां हैं उससे ये अलग है, ठीक है। मार्शल लॉ को आप आपातकाल से नहीं जोड़ सकते। आपातकाल में भी हमने देखा था कि मौलिक अधिकारों का निलंबन हो सकता है। अब उनमें से अधिकांश सीधे प्रवर्तनीय यानी स्व, स्व कार्यकारी हैं आप कह सकते हैं, जबकि उनमें से कुछ को प्रभावी करने के लिए बनाए गए कानून के आधार पे इनका काम किया जाता है। मतलब जो मौलिक अधिकार है ना उसमें से कुछ तो खुद ही लागू हो जाते हैं और कुछ को लागू करवाना पड़ता है, ये बात है। केवल कानून, ऐसा कानून केवल संसद के द्वारा बनाया जा सकता है, न कि राज्य विधानसभाओं, ताकि पूरे देश में एक तो एक रूपता बनी रहे। अगर राज्यों के जिम्मे इस तरह का महत्वपूर्ण दायित्व छोड़ दिया जाएगा तो राज्य अपने हिसाब से करेंगे, उनका नज़रिया सीमित होगा, वो सिर्फ एक खास प्रोविंस को देखेंगे। लेकिन संसद जब करेगी तो वो पूरा देश हित का मामला बना के उसे करेगी, कम से कम संसद से यह अपेक्षा की जाती है। तो ये है आर्टिकल नंबर 35। अब यहाँ बाबा साहेब अंबेडकर ने क्या कहा? इन्होंने कहा कि इन सिद्धांतों को भारतीय संविधान का नोबेल फीचर कहा जाना चाहिए, और वो खुद भी कहते थे ये आदर्श एक तरह से गुण है संविधान के, जिन्हें कि अंबेडकर जी के द्वारा कहा गया था। मौलिक अधिकारों के साथ निर्देशक सिद्धांतों में संविधान के दर्शन को समाहित किया जाता है और संविधान की आत्मा यहाँ आप देख रहे हैं। ये थोड़ा सा यहाँ जो सेंटेंस है ना, इसमें आप संशोधन कर लीजिएगा। कुल मिलाकर नीति निदेशक सिद्धांत जो है वो भारतीय संविधान में दार्शनिक पक्ष है, दर्शन को दर्शाते हैं, और वो बाध्यकारी तो है नहीं, राज्य उनके आधार पर कानून बना के अपने कर्तव्य का निर्वहन कर सकता है। तो ये मामला है। इसके बाद देखें ग्रॉनविले ऑस्टिन, ये एक राजनीति शास्त्र के जानकार थे और इन्होंने नीति निदेशक तत्वों और मौलिक अधिकारों को कंबाइंडली यानी संयुक्त रूप से संविधान की अंतरात्मा कहा है।
ठीक है, वैसे तो संविधान की आत्मा मूल रूप से हमारी प्रस्तावना है, लेकिन यहाँ पर एक कथन है जो कि एक व्यक्ति का विचार है। आगे देखते हैं। यहाँ पर देखें भारत के संविधान के अनुच्छेद 300 ए, अब यहाँ फिर से संपत्ति का अधिकार हाजिर हो गया है। तो इसको संवैधानिक अधिकार मतलब कानूनी अधिकार माना गया है, लेकिन ये मौलिक अधिकार अब नहीं है। पहले सात हुआ करते थे मौलिक अधिकार, अभी छः हो गए। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 21 से छः से चौदह साल, वही पीछे जो हमने देखा है वही चीज़ है, आरटीआई अधिकार। और ये 2010 यहाँ पूछा जाता है, ये अधिनियम जो है ये कब से लागू हुआ? तो 1 अप्रैल 2010 से ये लागू हुआ था। ये तारीख आपको याद रखनी। इसके बाद ईडब्ल्यूएस आरक्षण वाला, मतलब जो सामान्य वर्ग में पिछड़े लोग हैं, आर्थिक रूप से पिछड़े लोग हैं, उनको आरक्षण का प्रावधान, उसके लिए एक क्राइटेरिया है कि उतना जो आपकी आमदनी का स्रोत है वो एक सीमित दायरे में होना चाहिए, सालाना जो इनकम है उसका एक दायरा बांधा गया है। तो कुल मिलाकर ये क्राइटेरिया है। और इससे सिर्फ कट ऑफ में कुछ हद तक राहत मिलती है लोगों को, वो भी जो राज्य स्तरीय परीक्षाएँ हैं उसमें नहीं ही मिलती, बल्कि ईडब्ल्यूएस का कट ऑफ आजकल देखने में आ रहा है कि सबसे ऊपर ही जा रहा है। तो ये एक समस्या की जड़ है। आपने आरक्षण के चक्कर में ईडब्ल्यूएस लिख दिया, सर्टिफिकेट भी आपने बनवा लिया, हो सकता है आप उसके हकदार भी हो, नहीं भी जो है वो भी बनवा ले रहा है, तो उसके बाद फिर आपको कोई उसका फ़ायदा नहीं मिला, बल्कि दो चार नंबर आपको और कट ऑफ में अर्जित करने पड़ेंगे, तब जाकर आप जो एग्ज़ाम है उसको क्लियर करेंगे। तो ये समस्या बन गया है। फिलहाल इसमें कोई एज रिलैक्सेशन वगैरह मिलता नहीं है, तो ये बात है। अब इसके बाद आप देखें 2019 का ये अनुच्छेद 15 क्लॉज 6 है, 16 क्लॉज 6 है, उसके तहत ये ईडब्ल्यूएस आरक्षण का प्रावधान हम देखते हैं। 2019 में 103वां संशोधन किया गया था, ठीक है। 2019 में 103वें नंबर का कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट आता है और उसी के माध्यम से भारतीय संविधान का जो अनुच्छेद 15 और 16 है उसको सुधारा जाता है। 15-16 माने मौलिक अधिकार में संशोधन होता है और संशोधन के माध्यम से भारत के संविधान में अनुच्छेद 15-16 को शामिल किया जाता है और 15 क्लॉज 6 और 16 क्लॉज 6 असल में शामिल होता है। संशोधन का मतलब ये नहीं है कि हम उसमें कुछ बदल रहे थे, सिर्फ एक्स्ट्रा चीज़ें जोड़ रहे थे। और ज़्यादातर जो अमेंडमेंट आप देखते हैं ना उसमें परिवर्तन नहीं हुआ है, कुछ नया जोड़ा गया है। परिवर्तन बहुत रेयर मामलों में हुआ है, मतलब गिने चुने में। तो यहाँ 15 क्लॉज 6 है और सोलह क्लॉज 6 है, इन दोनों को जोड़ा जाता है ताकि जो अनारक्षित वर्ग है जो कि अभी तक एक तरफ कर दिया गया था, तो उसके अंदर जो आने वाले आर्थिक रूप से पिछड़े लोग हैं उनको आरक्षण दिया जाए। वैसे आज के समय में जो स्थिति है ना, गरीबी और बेरोजगारी जिस लेवल पे पहुंच गई है, तो उसमें अगर आरक्षण का प्रावधान हो तो उसमें आर्थिक चीज़ को ही आधार बनाया जाना चाहिए और आर्थिक मानदंड को परखने का जो पैमाना सरकार का है वो थोड़ा कठोर होना चाहिए। ये नहीं कि कोई भी सर्टिफिकेट बनवा ले। ऐसे तो जो तहसील स्तर पर होता है या लेखपाल से बनवाया जाता है तो उसमें धांधली चलती है, आप पैसा खिला के मनमाना बनवा सकते हैं। बहुत सारे ऐसे ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट धारक हैं जो कि वास्तव में उसके हकदार नहीं है, लेकिन बनवा कर बैठे हैं और उसका लाभ भी ले रहे हैं। तो ये सारा मामला है। अब इसके बाद आप देख रहे हैं राष्ट्रपति का चुनावी कॉलेज, निर्वाचन की बात हो रही है।
संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्य, यहाँ देखिए जो वन लाइनर फैक्ट आप देख रहे हैं ना, इनका आपस में कोई ताल्लुक हो ये आवश्यक नहीं है, ये सब महत्वपूर्ण जानकारियाँ हैं, तो इनको आप गुरु मंत्र समझकर स्वीकार करते जाइए। अच्छा, यहाँ देखिए राष्ट्रपति के चुनाव की चर्चा है, तो राष्ट्रपति का चुनावी कॉलेज संसद के दोनों सदनों के निर्वाचित सदस्यों के माध्यम से प्लस साथ में उसमें राज्य विधानसभाओं के जो निर्वाचित सदस्य हैं वो शामिल होते हैं। राष्ट्रपति के निर्वाचन में कौन-कौन शामिल हो सकता है वो बताया जा रहा है। तो पहले तो संसद के जो दोनों सदन हैं, माने लोकसभा और राज्यसभा, उसके निर्वाचित सदस्य, राज्य विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य और केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली और पुडुचेरी विधानसभाओं के निर्वाचित सदस्य, इतने सारे लोग मिलकर राष्ट्रपति के निर्वाचन में भागीदार बनते हैं। यहाँ देखिए, यहाँ तक हमने मौलिक अधिकारों की खूब चर्चा की है, लेकिन बाद में एक चीज़ जोड़ी गई संविधान में जो कि अच्छी भी है, मतलब व्यवहारिक है, होनी चाहिए थी। ये है मौलिक कर्तव्य। ये मूल संविधान का हिस्सा नहीं है, ये बाद में जोड़ा गया है। आप भी जानते हैं कि ये स्वर्ण सिंह कमेटी थी जो कि 1976 में, आ, मतलब संशोधन 1976 में किया जाता है। कमेटी तो पहले ही बनाई जाती है ताकि वो अपना सर्वे कर सके। तो इन्हीं की रिकमेंडेशन थी कि मौलिक कर्तव्य भी संविधान में होने चाहिए, क्योंकि नागरिकों को अगर अधिकार दिए गए हैं, ताकत दी गई है, तो उनके पास कुछ कर्तव्य बोध भी होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि सिर्फ आपको हक मिल जाएगा और आप कुछ नहीं करेंगे, ड्यूटी आपकी भी है। देश को चलाना है, देश को आगे ले जाना है, तो सबसे बड़ा उसमें जो दायित्व है वो किसके ऊपर है? गवर्नमेंट के ऊपर है या प्रधानमंत्री के ऊपर है? सबसे ज़्यादा देश की जनता के ऊपर है। और जनता चाहे तो वो क्या नहीं कर सकती है, बस चाहने की बात है। तो ये देखिए स्वर्ण सिंह कमेटी की जो सिफारिश है ना, इसके आधार पे बयालीसवां संशोधन होता है। और ये ध्यान दीजिएगा, बयालीसवां और चौवालीसवां ये दोनों जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट है, इनमें कायदे से पढ़ लीजिएगा क्या क्या सुधार किए जाते हैं। तो बयालीसवां संशोधन होता है और इसमें संविधान में इन्हें जोड़ा जाता है भाग चार ए, ठीक है, संविधान में एक नया हिस्सा जोड़ा जाता है, तो भाग चार ए ये रहता है और इसके अंदर हम मौलिक कर्तव्यों को देखते हैं। मूल रूप से इनकी जो संख्या है जब जोड़े गए थे तो दस थे, लेकिन 2002 में एक और संशोधन होता है जो कि छियासीवां है और इससे मौलिक कर्तव्यों को बढ़ाकर ग्यारह कर दिया गया, यानी एक जो फंडामेंटल ड्यूटी है इसमें ऐड हो जाती है। तो अब इस चीज़ को पढ़ना कैसे? मौलिक कर्तव्य जो टॉपिक है उसको उठाइए, कौन कौन से हैं ग्यारह, उनको लिख लीजिए, लिख कर याद करेंगे तो ये चीज़ें ज़्यादा स्थायी रहेंगी। उसके अलावा जो जो आर्टिकल मौलिक कर्तव्यों से जुड़े हुए हैं, डायरेक्ट अथवा इनडायरेक्ट, उन सबको उसके साथ लिखिए। ये नोट्स मेकिंग का या याद करने का ज़्यादा बेहतर तरीका है। आप एक कोने से लेकर दूसरे कोने तक अगर आर्टिकल याद करने लगेंगे ना तो वो कभी भी कायदे से नहीं याद होगा। आपको उसे रिलेट करना पड़ेगा, मतलब टॉपिक से रिलेट करना पड़ेगा। जैसे ई डब्ल्यू एस आरक्षण आप पढ़ रहे हैं तो अब न्यूज़ में कोई इससे संबंधित नई सूचना है तो उसको आप इसके अंदर डालिए। आप ये देखिए कि संविधान में कौन कौन से आर्टिकल जोड़े गए, किस आर्टिकल में संशोधन किया गया, अगर किया गया तो कब किया गया और कौन सा कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट होता है, ऐसे करके आपको पढ़ना है।
तो यहाँ हमने देखा मौलिक कर्तव्यों के बारे में। अब इसके बाद जो अगला मामला है उसमें क्या है, ये देखिए, संविधान का भाग सात, भाग बी राज्यों से संबंधित, इसमें सातवें संशोधन अधिनियम के द्वारा इसको हटा दिया गया। जो भाग सात है उसका निलंबन कर दिया गया। निलंबन करना यहाँ सही नहीं शब्द, सही शब्द नहीं है असल में, इसे हटा दिया गया, ठीक है, सीधे सीधे आप शब्द इस्तेमाल करेंगे, हटा दिया गया। ये सातवां संशोधन हुआ था और काफ़ी पहले का है, उन्नीस सौ छप्पन का है। और दूसरी ओर भाग चार ए जो है, ये भाग यहाँ देख रहे हैं, चार ए और साथ में भाग चौदह ए, इन दोनों को बयालीसवें संशोधन अधिनियम के द्वारा जोड़ा गया था। ये एक बार फिर से रिपीट किया जा रहा है, कुछ जो संविधान संशोधन है, सब नहीं, सब पूछे भी नहीं जाते, लेकिन बयालीसवां और चौवालीसवां उन महत्वपूर्ण संविधान संशोधनों में से है जो कि आपको पढ़ना ही चाहिए। अगर आप इस तरह के जो संशोधन है, अमेंडमेंट है, उनको छोड़कर जा रहे हैं, रिवाइज नहीं कर रहे हैं, तो आप गलती कर रहे हैं। तो बयालीसवां संशोधन जो था उसके माध्यम से इन दोनों को जोड़ा गया है, ये ध्यान दीजिएगा। जबकि जो नौ ए है संविधान का, ठीक है, संविधान का भाग नौ ए, इसको चौहत्तरवें संशोधन अधिनियम के द्वारा जोड़ा गया और ये समय था उन्नीस सौ बानवे का। जबकि जो नौ बी है, ठीक, ये सत्तानवेवें संशोधन के द्वारा जोड़ा गया, समय था दो हज़ार ग्यारह का। तो ये कुछ महत्वपूर्ण संशोधन की जानकारी है। अब हमने पीछे देखा मूल अधिकार, साथ में चर्चा हुई थी डीपीएसपी यानी नीति निर्देशक तत्वों की, जो कि दर्शन पर आधारित है। तो अब यहाँ दोनों के बीच का अंतर क्या है? अंतर आप भी जानते हैं, लेकिन उसे थोड़ा सा और अच्छे ढंग से विस्तृत तौर पे देखने की आवश्यकता है। वैसे देखिए, अंतर बताने का ये वाला तरीका अच्छा नहीं होता है। आपको तुलनात्मक अंतर बताना है तो बीच में आप लाइन खींचकर कॉलम बना लीजिए, मतलब आपका जो पेज है वो दो कॉलम में बढ़ जाएगा। आंसर राइटिंग आप करते हैं तो उसमें भी ये काम देता है। आप एक तरफ मौलिक अधिकार डाल लीजिए, दूसरी तरफ अपना नीति निर्देशक सिद्धांत या जिसके बीच में अंतर बताना है, और एक पॉइंट इसमें लिखिए, एक पॉइंट इसमें लिखिए। ये वाला जो तरीका है ये सबसे अच्छा होता है, कारगर होता है। फिलहाल यहाँ देख लेते हैं। तो कहा गया कि मूल अधिकार जो है ये नकारात्मक है। अब नकारात्मक क्यों है? ये इतने अच्छे हैं कि नागरिकों को बहुत सारी ताकत देते हैं, नहीं तो नागरिक बेबस हो जाते। तो ये नकारात्मक इसलिए हैं क्योंकि ये राज्य को कुछ मसलों पर कार्य करने से प्रतिबंधित करते हैं। असल में यही तो इनकी सकारात्मकता है, राज्य को मनमानी करने से ये रोकते हैं, नहीं तो राज्य मतलब जो सत्ताधारी दल हैं जो कि शासन को चलाने का काम करते हैं और उन्हीं के अधीन रहने वाले ब्यूरोक्रेट्स जो कि उन्हीं के कहे पर चलते हैं, तो ये जनता का शोषण भी तो कर सकते हैं। जिसके हाथ में शक्ति होती है वो शोषण करने से बाज नहीं आता, ये कड़वी हकीकत है। तो उसी शोषण के खिलाफ ये रक्षा प्रदान करते हैं। तो ये तो प्रतिबंधित करेंगे ही, जहां आप ज़्यादा अपना हाथ फैलाने की कोशिश करेंगे जनता के ऊपर, ये आपको तुरंत पीछे धकेल देंगे। तो ये राज्यों को अच्छा नहीं लगता, लेकिन अब करें तो क्या करें। अब इसके बाद देखें ये न्यायोचित होते हैं, आप सीधे कोर्ट में जा सकते हैं, ये एक बात है। और इनके हनन पर न्यायालय के द्वारा इन्हें लागू कराया जा सकता है, सरकार चाहे न चाहे न्यायालय चाहेगा तो लागू करा देगा। और इनका उद्देश्य देश में लोकतांत्रिक राजनीति व्यवस्था को स्थापित करना है। लोकतंत्र का मतलब क्या है? लोक को प्राथमिकता, ठीक है।
लोकतंत्र का मतलब है लोक को प्राथमिकता यानी जनता को प्राथमिकता। तो जनता को ही केंद्र में बना के इनको रखा गया। कानूनी रूप से मान्य है, ये व्यक्तिगत कल्याण को प्रोत्साहन देते हैं, ये व्यक्तिगत है। इनको लागू करने के लिए विधान की आवश्यकता नहीं है, ये स्वतः लागू है। इसमें कोई मतलब ऐसा नहीं है कि कोई आकर लागू करवाएगा, ये पहले से ही लागू है। जब इन्हें बनाया गया, संविधान लागू हुआ, उसी के साथ ये लागू हो गए। और न्यायालय इस बात के लिए बाध्य है कि किसी मूल अधिकार के हनन की विधि को वह गैर असंवैधानिक या अवैध घोषित करे। तो कुल मिलाकर ये मूल अधिकारों की विशेषता आपने देखी। अब निदेशक सिद्धांतों को देख लेते हैं। तो ये सकारात्मक है। सकारात्मक क्यों है? यहाँ नकारात्मक और सकारात्मक शब्द का मतलब है कि जो राज्य के लिए फायदेमंद है, राज्य के फेवर में है, उसको हम मानेंगे पॉजिटिव यानी सकारात्मक। और जो राज्य के लिए अड़ंगा है एक तरह से, मतलब बीच में बाधा का काम कर रहे हैं काम में, तो उनको हम कहेंगे नकारात्मक। तो निदेशक तत्वों में ऐसे राज्य के ऊपर कोई पाबंदी नहीं होती है कि जो यहाँ कॉन्सेप्ट दिया है उसके आधार पे आप कानून बनाइए ही, लेकिन उनका कर्तव्य होता है कि वो उसी के आधार पे पब्लिक वेलफेयर के लिए प्रावधान करें। तो ये सकारात्मक है। और कुछ मसलों में आप राज्य के संदर्भ में देख रहे हैं, राज्य को कुछ मसलों पर इनकी आवश्यकता होती है। ये गैर न्यायोचित होते हैं और इन्हें कानूनी रूप से न्यायालय के द्वारा लागू नहीं किया जा सकता है। कुछ चीज़ें जो है अपने संविधान में वो बहुत अच्छी हैं, जैसे आप नीति निदेशक सिद्धांतों को देखते हैं तो ये काफ़ी अच्छे हैं, मतलब इनके अंदर जो जो प्रावधान है अगर सच में राज्य में लागू होते हैं या जनहित के लिए लागू किए जाते हैं तो देश बदल जाएगा। लेकिन दिक्कत ये है कि ये न्यायोचित नहीं होते और न राज्य इसको मानने के लिए या करवाने के लिए विवश होता है। ठीक है, तो न्यायालय द्वारा इनको लागू नहीं किया जा सकता है और भाई कोर्ट का डंडा अगर ऊपर से नहीं पड़ रहा है तो फिर अपनी मनमानी है। इसका उद्देश्य देश में सामाजिक और आर्थिक लोकतंत्र की स्थापना करना है। इन्हें नैतिक और राजनीतिक मान्यता प्राप्त है और नैतिक चीज़ को आजकल पूछता कौन है। ये समुदाय के मतलब लाख अच्छा आप कर रहे हो, लेकिन अगर आपके पास उस चीज़ को मनवाने की पावर नहीं है तो बेकार है, फिर कोई सुनेगा नहीं। और ये समुदाय के कल्याण को प्रोत्साहित करते हैं और उस हिसाब से अगर देखा जाए तो ये समाजवादी है। ठीक है, इनकी जो प्रवृत्ति है वो कैसी है, समाजवादी। इन्हें लागू करने के लिए विधान की आवश्यकता होती है, स्वतः लागू नहीं होते और इसीलिए ये राज्य के नियंत्रण में होते हैं। राज्य चाहेगा तभी इन पर कानून बना सकता है, लागू कर सकता है। निदेशक तत्वों का उल्लंघन करने वाली विधि को न्यायालय असंवैधानिक और अवैध घोषित कर सकता है। हालांकि विधि की वैधता को इस आधार पर सही ठहराया जा सकता है कि इन्हें निदेशक तत्वों को प्रभावी करने के लिए किया गया था और इसका फायदा अक्सर जो राजनीतिक दल हैं वो उठाया करते हैं। तो यहाँ पर हमने बीच का अंतर देखा। आगे का जो हमारा कॉन्सेप्ट होगा उसमें हम संविधान संशोधनों को देखेंगे, जितने महत्वपूर्ण हैं उन्हें देखेंगे, सबको देखने की आवश्यकता नहीं है। आप पूरी POLITY नहीं तैयार कर सकते। लक्ष्मीकांत का पहला पेज से लेकर आप आखिरी पेज तक रट कर जाएंगे, कोई फ़ायदा नहीं है। आपको ये पता होना चाहिए कि क्या क्या चीज़ आती है और कहाँ से पूछा जाता है और वही सिर्फ पढ़ना है। ठीक है, तो संविधान संशोधन जितने काम के हैं उन्हीं को हम देखेंगे। जैसे आप देख रहे हैं पहले के बाद सातवां है, सातवें के बाद सीधे बयालीस चौवालीस आ गया है। तो इसी प्रकार से है, वो सब अगले लेक्चर में होगा, इसमें इतना ही। तब तक के लिए नमस्कार।